हेलो इस्टुदेंट्स, वेलकम टो चैनल HD165, आज हम डिसकस करेंगे ICSC History Class 8 Chapter 1 का Part 3, ठीक है, यह हम देखेंगे किस तरीके से Transition हुआ Medieval का Modern Age में, ठीक है, इससे बहले हम डिसकस कर चुके हैं सबसे पहली वाली वीडियो में की Sources के बारे में, की कौन-कौन से हैं, Part 2 में Information मिलती है, Modern Age की, ठीक है न, वो नहीं देखा हो तो देख सकते हैं, उसकी आपको लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आई बटन में मिल जाएगी, वहां से अपना के चेक कर सकते हैं, ठीक, यहां पे हम देखेंगे कि किस तरीके से Transition हुआ Medieval से Modern, मतलब एक जो Medieval Face चल रहा था, जो हम लोगों ने पूरी वीडियो कम्प्लीट की हैं, ICSC हिस्ट्री में, वो अच्छानक से Modern Age में Convert हो गया, और हम एक नई एरा में पहुँच गए, ठीक, तो यह कैसे पॉसिबल हुआ, और इसके पीचे कौन-कौन से Factor थे, क्यों हम ज जाएंगे उसको Modern Age कहा जाता है, क्यों उसको Medieval Age नहीं कहा जाता, यह सारी चीजों के बारे में, हम डिस्कवर करेंगे इस Chapter में, ठीक है, या फिर इस Video में, ओके, तो भीपर ब्सक्राइब करते रहें चैनल को, शेयर कर दीजे अपने Friends के साथ, और बता दीजे, इस देजे आपको ICAC content free of course मिलेगा, each and every topics तो भी explain in detail, so हम स्टार्ट करते हमना topic, Transition from Medieval to Modern Age, ओके, देखो, मैंने आपको पहले ही समझाया था, जब मैं आपको discuss कर रही थी Medieval history आपके साथ, कि history में ऐसा नहीं होता है, कि मतलब ये point है, और इस point पे Medieval history था, और हम कहने लगें कि दूसरे point पे क्या है, Modern history स्टार्ट हो गया, कभी भी history का एक fixed point आप नहीं बता सकते कि यहीं, यहीं ऐसा point था, जहां से क्या है Medieval start हुआ, या फिर यहीं ऐसा point था, जहां पे Medieval खतम हुआ, ठीक है, इसलिए इस chapter का नाम क्या है, या period of transition, मतलब जब history में changes होते हैं, या फिर जब नहीं आ रही होती हैं, ठीक है, तो इसी transition में धीरे धीरे, कभ ये Medieval से Modern age आ गया, उसी को कहा जाता है, transition from Medieval to Modern age, ठीक है, हम जानते हैं इसको, with the in world perspective, कि किस तरीके से Medieval से क्या है, Modern age में क्या है, changes आए, अब देखते हैं हम लोग किस तरीके से क्या है transition हुआ, सबसे पहले अगर आ आध हो, या फिर आपने पढ़ा हो, कि जो ancient civilization थी, जो मतला हमारा बिल्कुल जो ancient रहात है, आप प्राची न आप civilization कह सकते हो, यूरोप में, वो क्या थी, Rome and Greece civilization थी, और इन civilization ने क्या है, foundation बनाया था, किसका, European culture का, किसका, European culture का, ओके, लेकिन, क्या होता है न, जैसे ही क्या है, जो European culture का foundation बना दिया था, किसने, Rome और Greece ने, लेकिन, अब धीरे-धीरे क्या है, अब ऐसा तो है नहीं कि हर समय क्या है, एक ही empire established करता रहे, अगर कोई चीज, कोई empire बन रहा है, तो एक time बाद ऐसा आएगा, कि वो empire ढहेगा, उस वो empire क्या है decline भी होगा, हमने मुगल्स में भी पढ़ा ऐसा, हमने कैस सुल्तानित में भी ऐसा पढ़ा, ठीक है, हमने Britishers में भी ऐसा पढ़ेंगे मागी जाके, कि Britishers को भी भागना पढ़ा, इंडिया से, तो मतलब कोई चीज stable नहीं है, अगर एक चीज आज positive है, तो वो चीज negative भी हो सक एक ही चीज चलता है, फिर हर समय, हर साल, हर वर्स, हर century की काम होता रहे, तो कहा है कुछ समय बात कहा है, Roman Empire decline हुआ, ठीक है, और जब Roman Empire decline हुआ, जैसे ही Roman Empire खतम हुआ, वो चीज मानी आने लगी European culture में कि medieval age की सुरुवात हो गई है, किसकी? medieval age की, ancient में वहाँ पे क्या था? Roman Empire इसके decline होने से, यह लोग मानने लगे, कि जैसे से decline होता जा रहा है, medieval age की क्या है, starting होती जा रही है, ठीक, medieval age को अंदिकार का काल माना जाता है, Europe में, यहाँ पे वो सारी practices start हुई, जो क्या थी, बिलकुल बेकार थी, और इसने क्या है, Europe को बहुत ही dark age की रूप में क्या है, convert कर दिया, जैसे कि, यहाँ पे एक सबसे important जो feature start हुआ, जो medieval period की क्या है, important characteristic मानी जाती है, Europeans में, वो है feudalism, क्या है, feudalism very important, यह क्या है, important characteristic थी, कहाँ पे, medieval age की, कहाँ पर Europe में, ठीक, कि तो feudalism होता क्या है, feudalism में क्या होता है, जैसे कि, किसी के पास मानलो बहुत जादा land है, जो इंडिया में हम लोग क्या बोलते हैं, जमीनदार, जमीनदार वो लोग होते हैं, जिनके पास क्या है, बहुत सारी जमी होती है, इसलिए उसको बोलते हैं, जमीनदार, टीक, ऐसे क्या है, बहुत सार small pieces पे क्या है लोगों से खेती करवाता था और उनके under में ये लोग काम करते थे जिसको क्या बोला गया है किसान मान सकते हैं लोग किसान बोलते हैं तो उसको बोलते थे वापर fudence किसको जो काम कर रहे हैं workers इन के यहां काम बहुत है एक्स्प्लाइट के रहता था इन workers को बहुत ही बुरी तरीकी से treat के रहता था और मतलब एक इस जैसे कि यह है न इतना ही लैंड पर क्या है इनका अधिकार नहीं हो जाता सिर्फ एक काम करते थे इन गेंडर में ठीक चाहें निकाल दिये जाएं और जैसे कि मानलो यह लैंड जो बेच दिया मानलो कोई feudal है तो उसके सासर जो इस पर काम कर रहे हैं वो भी बेच दिये जाते थे और जो लैंड ओनर है वो उनका मालिक बन जाता था यह पूरी प्रथाती जिसे क्या है feudalism बोलते हैं जिसमें क्या है feudal काम करते थे जो लैंड लोड थे उनकी कहे है जमीन पर तो ऐसी जो प्रथाए है ये अन्दिकार वाली जो प्रथाए है आप किसी को बंदी बनाके टाइप मानलो बंद्वा मज़दूरी करवा रहे हो और उसको छोड़ी नहीं है उस ऐसे को आप बेच रहे हो लैंड तो बेचने के एक चीज है, उसके साथ साथ जो इंसान काम कर रहे हैं, उनको भी बेज दे रहे हैं ठीक, तो ये प्रता क्या क्या लाधिती feudalism ये important characteristics है कहां का medieval age का European में, Europe age में ठीक, इसके साथ साथ क्या है अब ये क्या है इस वर ऐसे जो ये प्रता चलने लगी तो क्या है, thoughts और ideas ये क्या है, thoughts और ideas free flow नहीं होने लगे देखो, एक होता है कि आप अपने मन से कुछ भी कह पाओ अपने मन से क्या है, decision ले पाओ लेकिन जब ये सारी प्रताय आए लगी तो बहुत साय लोग क्या है अपने thoughts को explain नहीं कर पाए hindrance आने लगी और एक dark age के रूप में क्या है एक innovate होने लगा ओके, इसके साथ साथ क्या है social और cultural development में भी बहुत ज़्यादा दिखते हैं वहाँ पे क्या है, Christian Christian लोग बहुत ज़्यादा रहते है Christ जो लोग है Churches वहाँ पर बहुत है और जैसे यहाँ पर अपने यहाँ mostly Hindu culture है अपने तो मतलब biodiversity है सभी लोग है लेकिन magazine उन्ट population क्या है Hindus है ऐसी वहाँ पर magazine population क्या है Christian है Christian की जो priest होते थे जो अपने जो फादर बोलते हैं यहाँ जो अपने पुजारी या फिर मौल भी कहते हैं यहाँ पर सिख्ध में जो अपन लोग कहते हैं ग्रंट साहिब ऐसे यहाँ पर कौन से? priest थे तो यह लोग क्या है? इनको यह लोग अपने फालतू के जो rules और regulations निकाले लगे लोगों को एक अंदिकार यूब में रखने लगे और अपनी power और positions को क्या है? बढ़ाने लगे so paristicians की तरह behavior करें लगे अंद विश्वास तेलाएं लगे लोगों के अंदर मतलब डर का माहर बताने लगे और अपनी क्या है? यह strong होते गए तो यह भी क्या है important characteristics क्या होती है किसकी medieval age की दो हम लोगों ने पढ़ा एक feudalism और एक यह growth of Christian era जिसने क्या है लोगों के दिमाग को बिलकुल बंद कर दिया और एक monopoli establish हो गई किसकी church की या फिर peace की ठीक? लेकिन धीरे-धीरे क्या हुआ? मैंने क्या कहा? कोई भी चीच stable नहीं है अगर एक चीच बढ़ रही है तो निश्चित है बोचीज एक जग एक दिन decline होगी ही और अगर एक चीच डिकलाइन हो रही है तो निश्चित है बोचीच बढ़ेगी भी ठीक? तो feudalism जैसे ऐसे बढ़ रहा था Christians और प्रिस्ट की power बढ़ रही थी तो एक टाइम ऐसा आया कि feudal culture कहा है? कमजोर होने लगा feudal culture कमजोर होने लगा तो जोग बहार निकले यूरोप से उन्होंने गरंथों को पढ़ा लोगों की thoughts को समझा बहार के लोग यूरोप में आये प्रिस्ट कलचर धिमेदी में खतम होने लगा और इस तरीकी से जब ये सब चल रहा था न तो ये जो medieval age था वो convert किसमों होने लगा? modern age ठीकि तुमने तीन फेर्ज देख लिए ancient to medieval और medieval to modern age और modern age की सुरूआज जो मानी जाती है European ने वो मानी जाती है renaissance से किसे? renaissance so we'll discuss what is the meaning of renaissance renaissance होता क्या है? किस तरीके से progress हुई? उसमें spread किस तरीके से हुआ? इसके factors क्या है? इस तारा कुछी discuss करेंगे we'll discuss that in part 4 part 3 में इतना ही था thanks for this video बिल्कुल देहां से सुनिये notes collect कर लीजे और अपने किताब और copy कोल के बैठा करिए okay? thank you very much